हलो फ्रेंड्स, मद्रास हाई कोट के पास एक सक्स, एक रिट पेटिशन फाइल करता है, उसमें बड़ा इंपोर्चेंट मुद्धा उठाया है, इखा.com, justdial.com, quicker.com, ये तीन .com है, इन लोगों ने उसमें दूसरी commodities के साथ एक tab दिया हुआ है, कि अगर किसी को वकील की करें, उनका mobile number मांगा जाता है, उनकी detail मांगी जाती है, और उसके बाद submit करने के बाद, उनका जो mobile number है, वो concerned जो registered वकील है, उनको वो number transfer किया जाता है, वहां से फिर call आनी शुरू हो जाती है, ये game चल रहा है online, third party applications है, उन्होंने ऐसी चीज़े use की हुई है, और वो client को उन advocates तक पहुँचाते हैं, बीच में इनका commission होता है, मदरास High Court का बहुत-बहुत important judgment आया है, दोस्तो, एक-एक सब्द जो है, इसके बहुत important है, इस सक्स ने writ file किया, और उसमें first party bar council of India को बनाई, इस सक्स ने second party state bar council Tamil Nadu को बनाई, इस सक्स ने तीन और पार्टियां अपने writ में बनाई, जो sulekha.com, justdial.com, और cricket.com, but an interesting observation है, court की, जिसे मैं आप से discuss करूंगा, इस सक्स ने सारी चीजे proper documentation के साथ, court में लगाई, कि कैसे ये जो third party websites हैं, ये एक-दो नहीं, भतेरे many websites हैं, इतनी सारी संख्याएं हैं, ऐसी websites की, जिसमें वकील को registered करने का offer दिया जाता है, उन बनेगा, ऐसी websites चल रही हैं, जिनके modus operandi हैं, उसमें entry होती है, उसमें जब आप अपना number डालोगे, तो वहां से वो pin generate होता है, वो documentation के साथ, इस सक्स ने मदरास High Court में, रिट फाइल की, और इस पे सुनवाई करते हुए, मदरास High Court का observation लाजवाब है, दोस्तो, मदरास High Court न ने कहा कि वकालत एक job नहीं है, एक नौकरी नहीं है, ये कोई नौकरी नहीं है, ये कोई business नहीं है, सचाई, truth और justice can't be traded, इनका बैपार नहीं हो सकता, इनका business नहीं हो सकता, और ये जो third party websites हैं, जो वकील उसमें enrolled होते हैं, वो उनके ऊपर भी इन्होंने अपने दिरने में क इनको registration की fees भी दे रहे हैं, ताकि registered होकर इस website से just dial, sulekha.com, ऐसे तीन websites को लिया गया है, बट ये बहुत बड़ी संख्या में हैं, और इनके through जो client हैं, वकील तक पहुंचाय जा रहे हैं, तो ऐसे जो advocates हैं, उनके खिलाफ, ऐसे वकीलों के खिलाफ भी कारवाई करने का आदे मदरास High Court ने आखिर किन बातों की चर्चा की है, बहुत-बहुत important है, दोस्तो, मदरास High Court ने role of advocate पे बात की है, एक advocate का role क्या है, 37 और 36 Bar Council of India Rules कहता है, कि कोई भी advocate परचार परसार नहीं कर सकता, soliciting work, मतलब मुझे काम दो, ये मेरी pricing है, ऐसे काम नहीं किये जा सकते, ये बिल कराने के 15,000 रुपए, mutual divorce कराने के 50,000 रुपए, और ये discount price है, ये भी दिया जा रहा है, अब आप सारे 12,000 में mutual divorce करा सकते हो, ये चीजे लिखी हुई है, ऐसी चीजे आ रही हैं, और ऐसे जो documentation के साथ advocate ने, जो petitioner है, उसने ये case file किया, court ने इन चीजों को observe किया, अच्छे स साफ सब्दों में कहा है, कि ये लोग बिचॉलिये का काम कर रहे हैं, torts का काम कर रहे हैं, ये दलाल के रूप में खड़े हैं, commission खाते हुए, commission के पैसे इनको मिलते हैं, ये case transfer किया जा रहा है, ये गलत है, मदरास high court ने कहा, कि ये कैसा मजाक है, भारतिये नियाए विवस् वकील की fees होती है, और ये fees out of respect और उसके knowledge, उसको एक सम्मान की नजर से देखते हुए, ये fees दी जाती है, उसके समय देने के लिए, अपने ज्यान को देने के लिए, इसका बैपारी करन नहीं हो सकता, इसका trading नहीं हो सकता, सच और न्याय का कोई बैपार नहीं हो सकता, मदर बेवशाय है, यहाँ service है, prime concerned, यहाँ profit नहीं है, किसी भी business का एक ही मुद्दा होता है, उसका main source होता है profit, lab, business का मतलब है lab, मदरास हाई कोट ने कहा कि ऐसे बहुत से वकील हैं, जो समाजिक मुद्दों के लिए लग रहे हैं, जो वंचित लोग हैं, जिनके अधिकार नहीं म पा रहे हैं, उनकी लडाई लग रहे हैं, बहुत से ऐसे वकील हैं, तो वकील की fees होती है, जो उनको respect के तौर पे दी जाती है, यह पूरी तरह profit oriented profession नहीं है, और यही चीजें वकालत को दूसरे profession से अलग करती है, quicker.com, यह जो justdial.com, sulekha.com, यहाँ tab बने हुए हैं website पे, कि अगर कोई plumber service है, तो आपको लेनी है, अगर कोई washing कपडों को की धुलाई कर दी है, तो यह service लेनी है, यह सामान, यह service, यह service, और उसी tab में एक tab बनाया हुआ है, आपको advocate चाहिए, need advocate, तो आप यहाँ दबाओ, आपको अपना case चाहिए, किसी खास field में, तो आप इसमें rating, और दूसरी चीज़ की यह जो website चल रही है, यह जो rating है, यह जो recommendation है, इसकी authenticity क्या है, लोग इसमें cheat किये जा रहे है, fraud किये जा रहे है, आई court ने कहा, कि यह वकीलों के बीच survival of the fittest नहीं है, कि वही survive करेगा, जो fit होगा, जो सबसे सर्वुत्तम होगा, यहाँ survival of the distressed की तहत, अदालत की वेवस्था को recognize किया है, समविधान ने अदालत को बनाया है, और अदालत की वेवस्था न्याय के लिए है, यह एक institution है, और इस institution में, जो वकील दिन रात लगे हुए है, उनका prime object है, न्याय जस्टिस और truth, दोस्तों, ऐसी situation में, मदरास High Court ने कहा है, कि system आप कैसे बना सकते हो, न्याय को बेचने के लिए आप website पे कैसे लिख सकते हो, आप Bar Council of India Rules का violation कर रहे हो, ऐसी ऐसी बाते कही गई है, बहुत बहुत important judgment है, दोस्तों, यहाँ दुख दर्द में है, उनको बचाने की लडाई है, उनके survival की लडाई है, यह survival of the fittest नहीं है, और सबसे important बात बता दूँ कि इस writ petition में, Bar Council of India की तरफ से represent किया गया, state Bar Council की तरफ से advocate ने represent किया, but quicker.com की तरफ से, सुलेखा.com की तरफ से कोई भी वकील खड़ा नहीं हुआ, दोस्तों, एक ही website है, वो है, Just Dial, इनकी तरफ से एक वकील खड़े हुए, उन्होंने दलील दी कि मैं ना दें, आपकी पूरी website, उसकी functioning, modus operandi, सब कुछ गलत है, रास हाई कोट ने 3 जुलाई 2024 को ये निरने दिया है, उसने Bar Council of India को ये बोला, कि ऐसे किसी भी जो third party app हैं, जो third party websites हैं, जो वकीलों के लिए काम को आगे बढ़ा रहे हैं, जो एक टाउट्स की भूमिका में हैं, काम generate करके वो लोगों को पैसे ले रहे, ऐसे किसी भी website को immediately बंद किया जाए, जो party थी इसमें, इनको भी निर्देश दिये गया है, कि four weeks में, चार सब्ताह में, आप ऐसे किसी भी functioning को stop करो, इनको रोक दो, साथ ही Bar Council of India को बोला गया, कि ऐसे system में, जो वकील registered हैं, और इस तर भी करवाई करो, उनके उपर भी करवाई करने के बात, मदरास हाई कोट ने कही है, साथ ही, मदरास हाई कोट में, Bar Council of India को ये निर्देश जारी किया है, कि इस काम के लिए, इस प्रकिरिया के लिए, आप भारत सरकार, Government of India की मदद लो, यहां तक बोल दिया गया, दोस्तों, ये बाते कही है, मदरास हाई कोट ने, ये बहुत-बहुत important निर्णय है, और इसके साथ ही, अगली date भी दी गई है, निर्णय के बाद एक date दी गई है, कि इनके निर्देश के तहत, ये सारी कारवाई हुई, या नहीं, as date पे compliance report file करें, बहुत important judgment है ये, जैसे लिखोगे requirement of advocate, advocate चाहिए, आपको na sponsored paid websites, जिन्होंने Google को पैसे दिये हुए है, कि उनको सबसे ऊपर चलाना है, दिखाना है, वैसी websites की लंबी कतार लगी हुई है, अब बार council of India को ये निर्देश जारी कर दिये गया, लेकिन मैं बहुत surprising thing आपको बताऊं, इस judgment के पास होने के one month में, यान भी इनके tab active है, तो वास्तों में जमीन पे कैसे order को avoid किया जाता है, बही कंपनिया, court को भी कुछ समझने को त्यार नहीं है, उनको लगता है कि order है तो है, आज भी बदरास high court का judgment, इनको comply नहीं किया गया है, दोस्तों, बार council of India को ये निर्देश दिये गया है, कि ऐसे websites, ऐस कमपनियों के खिलाफ या ऐसे वकील के खिलाफ जो खुद को परचार कर रहे हैं, इतनी fees लगेगी, मैं ये काम करूंगा, मैं वो करूंगा, खुद ही परचार परसार में लगे है, ऐसे वकील, डिफॉल्टर वकील के खिलाफ भी कारवाई करने की बात की गई है, और ऐसे third रहा इस पांच साल में जब तक ये केश चलता रहा ये निरने आने तक तो ये मजे ले रही थी कंपनिया इनके उपर लाखोर करोरों रुपए का फाइन लगाना था लेकिन मद्रास हाई कोट में इनके उपर एक रुपए का कोई भी फाइन नहीं लगाया है नो कॉस्ट सिर्फ इनको बोला गया कि आप चार विक में अपने सारे कार को बंद कर दो ठप कर दो ये सब खत्म करो लेकिन इस फोर विक में भी ये खत्म नहीं हुए आप चेक कर सकते हो अभी भी सारी वेबसाइट चल रही हैं अब कितनी एक्टिव होगी बार काउंसिल लॉफ इंडिया उनको तो यहां तक बोला गया है कि आप भारत सरकार की मदद लो अब पता नहीं वो भारत सरकार की मदद लेंगी ऐसी कंपनियों के खिलाफ केस करेंगी या फिर ये कंपनिया अपने पावर का यूज करते हुए कि हमारे जो constitutional body हैं जो statutory body हैं क्या उनको भी affect कर देंगी उनको भी manage कर लेंगी ये बड़ा प्रस्न है दोस्तो इस judgment के बाद भी जो मैं आपके सामने रख रहा हूं लेकिन इमानदारी से इस पे काम करने की जरूरत है action लेने की जरूरत है डिफॉल्टर वकीलों के खिलाफ औ इस judgment के बाद उन्होंने सारे state bar council को लिखा है कि वैसे वकीलों के खिलाफ वैसे websites के खिलाफ जो आपके state में चल रही है उनके खिलाफ करवाई करें उनके खिलाफ फटा फट आप action लो उनके खिलाफ case file करो तो दोस्तों ये एक बड़ा अभियान होने वाला है मीन पे ये ची event available है बहुत सारी website पे direct court की website पे भी available है आप इसको पर सकते हो